हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka स्वागत करती हूँ अपने चैनल Traditional Stylist Priyanka में। आज की जो वीडियो है kurta sets haul का रिव्यू है और ये सारे kurta sets मैंने जो हैं मिंत्रा से बाई किए हैं। सभी Party wear हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं और बहुत ही प्यारे kurta palazzo sets का आज मैं आपसे रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। सभी को मैंने मिंत्रा से बाई किया है। आज मैं जो आपसे kurta sets का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारे हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं, Party wear पीस हैं। आप इन्हें पार्टी में अपने बहुत सारे फेस्टिवल अब आने वाले हैं, दुर्गा पूजा आने वाली है, इन सभी को वियर कर सकते हैं। बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत kurta sets हैं। I hope आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलिएगा और मेक श्योर कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज मैं आपसे जितने भी kurta sets का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ सभी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सिंगल लिंक दिया है माई हॉल स्टोर का और आप उस पर क्लिक करेंगे तो पिक्चर्स खुल के आ जाएंगी। उसके बाद आप जैसे ही पिक्चर पे क्लिक करेंगे उसकी ओरिजिनल साइट्स पे आप पहुंच जाएंगे। अगर आप चाहें तो वहां से उसे परचेज कर सकते हैं। बहुत सारी हमने बातें कर ली, आइए हम अपना kurta sets का रिव्यू का वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो कुर्ता है बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारा kurta palazzo set है और ये मजेंटा कलर का कुर्ता है। बहुत ही प्यारा कलर लगा मुझे इसका। इसका फैब्रिक जो है रेयन का फैब्रिक है, बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत ही अच्छा वाला इसका फैब्रिक है। और इसके नेक लाइन पे आप देख सकते हैं इस तरह से इस पे एम्ब्रॉयडरी की गई है, सीक्वेंस वर्क और गोल्डन जरी वर्क से इस पे एम्ब्रॉयडरी की गई है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत है। एकदम नीटली फिनिश्ड एम्ब्रॉयडरी है, बिल्कुल भी मैसी नहीं है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बिल्कुल डिज़ाइनर लुक दिया गया है इस कुर्ते को। बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरती से इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है और इसका कलर भी मुझे काफ़ी पसंद आया। बहुत ही डिज़ाइनर लुक आने वाला है इस कुर्ते को वियर करने के बाद। और ये कुर्ते में जो स्लीव पे जो पैटर्न है बिल्कुल डिफरेंट है, ये गोल्डन फॉइल प्रिंट का वर्क है और इस आपको यहाँ पे बटन से डिटेलिंग मिल जाती है और साइड में आपको डॉट डॉट जो है ये भी गोल्ड फॉइल प्रिंट का वर्क है। और स्लीव इसकी थ्री फोर स्लीव है। स्लीव की जो फॉइल प्रिंटिंग की वर्किंग है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। नीचे के साइड में आपको गोटा पट्टी की लेस की वर्क की डिटेलिंग मिल जाती है। गोटा पट्टी लेस से इस पर वर्क किया गया है और इस कुर्ते को बिल्कुल डिज़ाइनर लुक दिया गया है। एक साइड में प्लेन है, एक साइड में आपको डॉट डॉट फॉइल प्रिंटेड का वर्क मिल जाता है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ओवरऑल बात की जाए तो कुर्ता बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारा है। और बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में भी आपको गोटा पट्टी की लेस मिल जाती है नीचे के साइड में। बाकी पूरा कुर्ता प्लेन है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मुझे स्पेशली इसकी जो स्लीव और की पैटर्न है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ज्योमेट्रिकल पैटर्न है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है इसका गोल्डन फॉइल प्रिंट का वर्क जो है। बहुत ही प्यारा कुर्ता है, फेस्टिवल वियर के लिए, पार्टी के लिए बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारा कुर्ता है। आइए इसका प्लाजो भी हम देख लेते हैं। इसका प्लाजो जो है क्रीम कलर का है, उस पर गोल्डन फॉइल प्रिंट का वर्क किया गया है, जो कि बहुत ही खूबसूरत।
पूरे प्लाजो में आपको छोटी-छोटी बूटियाँ मिल जाती हैं। नीचे के साइड में आपको ब्रॉड सा गोल्डन फॉयल प्रिंट का बॉर्डर मिलेगा। बहुत ही खूबसूरती से इस पे प्रिंटिंग की गई है। मुझे इस ये प्लाजो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। आप देख सकते हैं नीचे की साइड बहुत ही चौड़ा सा आपको ब्रॉड सा बॉर्डर मिलेगा और ये प्लाजो ऐसा है कि जिसे आप बहुत ही मल्टी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, किसी भी अपने ड्रेस के साथ मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। ऊपर के साइड में आपको इलास्टिक मिल जाती है। इलास्टिक के साथ आपको एक डोरी मिलती है। डोरी में जो है गोल्डन जरी वर्क के टेसल्स लगे हुए हैं जो कि इसकी खूबसूरती को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। आप चाहें तो इसे टॉप के साथ भी वियर कर सकते हैं या फिर किसी भी शॉर्ट कुर्ता के साथ, लॉन्ग कुर्ता के साथ। बहुत ही खूबसूरत प्लाजो है और इसकी प्रिंटिंग और इसकी कपड़े की क्वालिटी बहुत अच्छी है। रेयॉन का फैब्रिक है, काफ़ी कंफर्टेबल फैब्रिक है, बिल्कुल भी डिसकम्फर्टेबल आपको नहीं फील होगा। और इसकी प्राइस मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी, मैंने इसे कितने में बाई किया हुआ था। इस कुर्ते का भी आप मल्टी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसके नीचे आप स्कर्ट वियर कर सकते हैं, चूड़ीदार, ट्राउज़र भी आप इसके नीचे वियर कर सकते हैं। अगर आपकी हाइट थोड़ी सी कम है तो आप इसे as a long maxi dress भी आप वियर कर सकते हैं और प्लाजो को भी आप किसी भी अपने कुर्ते के साथ मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है। बहुत ही प्यारा Kurta palazzo set है। नेक्स्ट जो Kurta palazzo set है उसे भी हम देख लेते हैं। ये भी बहुत ही प्यारा है। लाइट येलो कलर का, लेमन येलो कलर का कुर्ता है। वी नेक है इसकी और नेक के अराउंड आप देख सकते हैं जरी से एम्ब्रॉयडरी की गई है। गोल्डन फॉयल प्रिंट का वर्क नहीं है, जरी से एम्ब्रॉयडरी की गई है और ए लाइन कुर्ता है ये। इसकी स्लीव जो है थ्री फोर स्लीव है और स्लीव पे भी आपको इस तरह से जरी वर्क की डिटेलिंग मिल जाती है। नीचे के साइड में बहुत छोटी छोटी एम्ब्रॉयडरी की गई है और यहाँ पे जो पूरा फ्लावर की एम्ब्रॉयडरी की गई है जो कि वियर करने पे बहुत ही खूबसूरत लुक देती है। और ये जो है ए लाइन कुर्ता है, लेकिन साइड में इसमें स्लिट दी हुई है और ए लाइन के बावजूद भी इसमें स्लिट दी, थोड़ा सा डिफरेंट पैटर्न लुक क्रिएट करने के लिए। बहुत ही प्यारा येलो कलर है, एकदम आंख में चुभने वाला नहीं है, बहुत ही सॉफ्ट सा येलो कलर है। ये है इसका back side, back back side में ऑल ओवर प्लेन कुर्ता है ये। आ, सिर्फ इसकी स्लीव पे और नेक लाइन पे आपको एम्ब्रॉयडरी मिलेगी, बाकी कुर्ता पूरा प्लेन है। और इसका जो फैब्रिक है कॉटन का है, बहुत ही कंफर्टेबल है। लाइनिंग का लुक आता है, जो लाइनिंग वाले कपड़े होते हैं जिसमें लाइनिंग लाइनिंग आपको दिखती है उस तरह से है। और सेमी सी थ्रू है, बहुत ही हल्का सा ट्रांसपेरेंट है, ऐसा नहीं कि बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट कुर्ता है ये। और बहुत ही प्यारा लुक और एलिगेंट लुक आएगा इसको वियर करने के बाद। इसको आप हल्दी सेरेमनी में या फिर पूजा में या फिर किसी भी पार्टी फंक्शन में भी आप इसे वियर कर सकते हैं। और ये है इसका दुपट्टा। इसका दुपट्टा बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह से आपको टेसल्स मिल जाते हैं, चौड़ा सा बॉर्डर मिलेगा और रेशम के ही धागे का काम है। और एकदम सिल्की दुपट्टा है जो कि थोड़ा सा शाइनी है, आप देख सकते हैं इस तरह से शाइनी सा दुपट्टा है इसका और बहुत ही लाइट वेटेड दुपट्टा है, ऐसा नहीं कि बहुत ही हैवी दुपट्टा है। वियर करने पे इसका लुक बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। दुपट्टे की जो लेंथ है वो बहुत ही अच्छी है, नॉर्मल दुपट्टे की जितनी होती है, और इसकी चौड़ान भी बहुत ही अच्छी है, ऐसा नहीं कि बहुत ही छोटा सा और बहुत ही कम चौड़ान का ये दुपट्टा है। दुपट्टे की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और इस kurta palazzo set की जो प्राइस है मैं स्क्रीन पे भी मेंशन कर दूंगी। मैंने इसे 2000 समथिंग में इसे परचेज़ किया है। बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत कुर्ता है और इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है।
और ये है
इसका प्लाजो, इसके प्लाजो में भी अगेन जो है आप देख सकते हैं इसका फ्लेयर इतना है, बहुत ही ज़्यादा भी नहीं है, ना ही बहुत ही कम फ्लेयर है इसका। और इसका भी कपड़ा जो है प्लाजो का वो भी कॉटन का ही है, बहुत ही कंफर्टेबल है, लेनिन का लुक देता है। और इस तरह से आपको साइड में डोरी मिल जाएगी इस प्लाजो में आपको नॉट करने के लिए, बहुत ही कंफर्टेबल इस इलास्टिक इसमें दी हुई है। और वियर करने पे इसका लुक बहुत ही खूबसूरत आने वाला है, आप देख सकते हैं। ये इसका नेक पैटर्न है, जब आप वियर करेंगे इस तरह से आगे की साइड आपको छोटी-छोटी प्लेट्स मिल जाती हैं नेक के जस्ट नीचे, क्योंकि ये ए लाइन का कुर्ता है लेकिन साइड में आपको स्लिट मिल जाती है। वियर करने पे इसका लुक इस तरह से आएगा। मैंने इसे आयरन नहीं किया है इसलिए इसका लुक थोड़ा सा मैसी दिख रहा है, लेकिन ट्रस्ट में बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही प्यारा कुर्ता लगता है वियर करने पे। दोस्तों ये था मेरा आज का kurta sets का रिव्यू। आई होप आपको ये kurta palazzo और kurta sets ज़रूर पसंद आए होंगे। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलिएगा और मेक श्योर कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
आपको इसमें से कौन सा kurta palazzo set सबसे ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और दोस्तों मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय, टेक केयर।